Hey everyone, so our today's topic is The Ghat of the Only World by amitavgosh of class 10th English. Writer यानी लेखक का एक दोस्त होता है जिसका नाम आगा शाहिद होता है। जिस टाइम ये स्टोरी की बात चल रही है उस समय लेखक यानी राइटर और उनके दोस्त दोनों ही अमेरिका में रह रहे थे। राइटर को ये पता होता है कि शाहिद जो कि उनका दोस्त है उसको दिमाग का कैंसर है और पिछले चौदह महीनों से उसका इलाज चल रहा होता है। शाहिद जानता है कि वो ज़्यादा समय तक ज़िंदा नहीं रह पाएगा। पंद्रह अप्रैल दो हज़ार एक का दिन होता है जब जो शाहिद है वो अपनी मौत आने वाली है उसकी, इसकी बात किसके साथ करता है? राइटर के साथ। राइटर शाहिद को ये याद दिलाने के लिए फ़ोन करता है कि उन्हें दोपहर को एक दोस्त के घर लंच पे जाना है जिसने उन्हें लंच पर इनवाइट किया हुआ है। तो शाहिद राइटर को कहता है कि उसे कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है। शाहिद को पता होता है कि वो बहुत ही जल्दी मरने वाला है। शाहिद राइटर से बोलता है कि जब मैं मर जाऊंगा मुझे पक्का विश्वास है कि तुम मेरे लिए कुछ लिखोगे। राइटर जो है वो शाहिद को तसल्ली देने की कोशिश करता है और शाहिद से कहता है कि तुम बिल्कुल ठीक हो जाओगे, तुम्हें मजबूत बनना होगा। लेकिन शाहिद को अपनी किस्मत का पता होता है और उसने कहा कि तुम्हें मेरे बारे में लिखना ही होगा। राइटर को उस समय पता नहीं चलता है कि इस रिलेटेड मरने के टॉपिक पे मैं अपने दोस्त से क्या ही बात करूं। लेकिन एट लास्ट राइटर उसे बोल ही देता है कि शायद मुझसे जो हो पाएगा, जो मैं लिख पाऊंगा, मैं ज़रूर लिखूंगा। उस दिन के बाद राइटर शाहिद के साथ जब भी मिलते, उनसे जो भी बात करते, वो अपने पास लिखना शुरू हो जाते और वो वहाँ अपने दोस्त के करैक्टर, उसकी लाइफ में क्या चल रहा है उनके बारे में जानने की कोशिश करता है और वही सब लिखता है। कौन लिखता है? राइटर। शाहिद एक पोइट होता है यानी कवि होता है जो कविताएं लिखता है और उन्होंने बहुत सी पोइम्स लिखी होती हैं। उनमें से जो फेमस है वो है the country without a post office, जो कि कब पब्लिश हुई थी? 1997 में। राइटर ने शाहिद की कुछ पोएम्स पढ़ी थी और वो बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हो जाते हैं उनकी पोएम से। राइटर शाहिद के बारे में सिर्फ इतना ही जानता था कि वो श्रीनगर का रहने वाला है और वो दिल्ली कॉलेज से पढ़ा हुआ है। जो राइटर हैं उन्होंने भी अपनी जो क्वालिफिकेशन है कॉलेज की वो दिल्ली के कॉलेज से ही की थी। कॉलेज में कुछ क्लासेस, कुछ लेक्चर उन दोनों के साथ साथ ही होते थे, लेकिन उन दोनों की एक दूसरे से मुलाकात कभी भी नहीं हुई थी कॉलेज में। शाहिद 1975 के बाद अमेरिका आ गया था और उसका बड़ा भाई पहले से ही वहाँ था और बाद में उनकी दो बहनें भी उनके साथ वहाँ आ गई। शाहिद के माता-पिता श्रीनगर में रहते थे। शाहिद की ये आदत थी कि गर्मियों की छुट्टियों में वह हर साल अपने माता-पिता के साथ श्रीनगर में रहा करता था।
और राइटर 1998 तक शाहिद से कभी भी नहीं मिला था और उनके जो कुछ फ्रेंड्स हैं वो कॉमन थे, यानी उसका जो फ्रेंड था वो भी उसका फ्रेंड था। उनमें से एक दोस्त ने राइटर का शाहिद के साथ इंट्रोडक्शन करवाया था। साल 1998 और 1999 के बीच में उनके फ़ोन पर अनेक बार बातचीत हुई थी और उसके बाद वो एक दो बार एक दूसरे से मिले भी थे, लेकिन फिर भी वो एक दूसरे के बारे में ज़्यादा नहीं जानते थे। वो सिर्फ अब तक एक दूसरे के नॉर्मल फ्रेंड्स ही थे। 1999 और 2000 के बीच शाहिद ने अमेरिका के बहुत से कॉलेजों में पढ़ाने का काम किया। 7 मई 2000 को लेखक शाहिद से मिलने एक कॉलेज में जाते हैं और वहाँ पे उन्होंने देखा कि जो कॉलेज के बच्चे हैं वो तो शाहिद को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, बहुत ज़्यादा फेमस टीचर हैं वो वहाँ पे। फरवरी 2000 में जब वो शाहिद जो है न्यूयॉर्क विश्वविद्यालय में काम कर रहा था तो वो पहला समय था जब शाहिद को दिखना बंद हुआ था और वो बेहोश हो गया था और काफ़ी टेस्ट वगैरह हुए उसके, जिससे पता चला कि उसे दिमाग का कैंसर है। और शाहिद ने ये डिसाइड किया कि वो ब्रुकलिन चला जाएगा क्योंकि वहाँ पे उसकी सबसे छोटी बहन समिता रहती थी, वो उसके पास रहना चाहता था और वो जो समिता थी वो भी एक टीचर थी। जब शाहिद ब्रुकलिन आ जाता है तो जो राइटर है वो भी उसके घर के थोड़े ही नज़दीक रहा करता था। अब वो एक दूसरे के घर के पास रहते थे तो वो एक दूसरे से बहुत ज़्यादा ज़्यादा मिलने लग गए। शाहिद की हेल्थ जो है ज़्यादा ज़्यादा ख़राब होने लग गई। वो अपने माइंड को डाइवर्ट करने के लिए हंसी मजाक में ज़्यादा इंडल्ज होने लगा। एक दिन तीन बजे के करीब सुकेतु मेहता, जो कि एक राइटर थे और ब्रुकलिन में ही रहते थे, उनके साथ दोपहर का लंच करने को आया। वो सब ये डिसाइड करते हैं कि वो एक अपना अड्डा बनाएंगे और जहाँ पे वो डेली मिला करेंगे और बातचीत किया करेंगे। अब वो रोज़ रोज़ एक दूसरे से अपने अड्डे पे मिलने लगे और जो लेखक हैं वो भी उनसे मिलने आने लगे। टीवी पे जो सीरियल्स बनाते हैं, एक बार क्या होता है उनके ग्रुप जो है वो अपना कैमरा लेकर उनके अड्डे पर पहुंच जाते हैं और जो वो लेखक अपने इंजॉयमेंट कर रहे होते हैं उसकी वो वीडियो शूटिंग कर लेते हैं। शाहिद एक बहुत ही खुश मिजाज व्यक्ति था जो हमेशा खुश रहा करता था। उसे एक बीमारी थी, उसके बावजूद भी वो बहुत खुश रहा करता था, खुद को खुश रखने की कोशिश करता था। उसके घर में पैटिस पड़ी हुई होती थी और वह कहता था कि ये पैटिस उसे कभी भी निराश यानी सैड नहीं रहने देती। शाहिद का कमरा बिल्डिंग की सेवन्थ मंजिल पर था, जहां से उसको शहर के दूसरे पार नदी का बहुत सुंदर नज़ारा देखने को मिलता था। उस सिटीज़ में जितनी भी लाइट चमकती रहती थी वो एक बहुत ही अच्छा नज़ारा एक Ghat के जैसा प्रतीत होता था। शाहिद खाने का बहुत ज़्यादा शौकीन था। बहुत से लोग उसके कमरे में इकट्ठा हुआ करते थे। कोई ना कोई किचन में घुसा होता, कुछ ना कुछ पका रहा होता या तो फिर चाय ही बना रहा होता। शाहिद हमेशा इस बात का ध्यान रखता कि खाना किस तरह से पकाया जा रहा है। बीच बीच में वो अपने दोस्तों को छोड़कर किचन में जाता और खाने को चेक वगैरह कर लेता कि वो ठीक से पक रहा है कि नहीं। जबकि अब उसकी नज़र थोड़ी कमज़ोर भी होने लग गई थी, वो सूंघकर ही खाने को मतलब समझ लेता कि ये अच्छे से पक गया है या नहीं। डिनर पार्टी में जो खाना बनता था, शाहिद उनसे ही रेसिपीज़ लिया करता था। खाने को किस तरह से पकाना है, इसका वो पूरा ध्यान रखता था। खाने को अगर कोई प्रॉपरली या प्रॉपर इंस्ट्रक्शंस के साथ नहीं पकाए, ये सब उसे सहन नहीं होता था। वो पंडितों के तरीके से बनाए गए कश्मीरी खाने का विशेष रूप से शौकीन था और उसे बंगाली खाना भी बहुत ज़्यादा पसंद था। राइटर के भी कुछ सेम सेम ही शौक थे शाहिद की तरह। वो दोनों रोगन जोश, बेगम अख्तर, किशोर कुमार और पुरानी बम्बई फ़िल्मों के शौकीन थे। उन दोनों को क्रिकेट में कोई भी इंटरेस्ट नहीं था। शाहिद को बेगम अख्तर के सॉन्ग का बहुत ज़्यादा शौक था। सारी बातों को छोड़कर शाहिद जो है वो एक कवि था। कश्मीर की बिगड़ती हुई हालत के कारण उसे बहुत ज़्यादा दुख महसूस होता था और ये उसकी रचनाओं का एक मेन टॉपिक बन गया था। लेकिन वो कोई राजनीतिक कवि नहीं था। उसका विश्वास था कि एक कवि का राजनीति से कोई संबंध नहीं होना चाहिए। कश्मीर की दुख भरी स्थिति पर उसकी पीड़ा के बावजूद उसने खुद को इनका शिकार हुए एक व्यक्ति के रूप में कभी प्रस्तुत नहीं किया। वो इस बात का विश्वास रखता था कि राजनीति को रिलीजन से अलग रखा जाना चाहिए और वो ये विश्वास रखता था कि रिलीजन को एक जैसा ट्रीट करना चाहिए। अपने बचपन में वो अपने घर में एक मंदिर बनाना चाहता था और ऐसा करने में उसकी माँ ने उसकी मदद भी की। उसकी माँ ने उसे मूर्ति और अन्य मंदिर की चीज़ें खरीद कर दी। कुछ समय के लिए उसने अपने इस मंदिर में पूजा भी की। शाहिद का दिल हमेशा कश्मीर में ही था, लेकिन वो कश्मीर को काफ़ी समय पहले ही छोड़कर चला गया था। जब उसे पता चल गया था कि वो मरने वाला है, वो कश्मीर जाना चाहता था और वो चाहता था कि वो कश्मीर में जाके ही मरे। लेकिन बाद में कुछ रीजंस की वजह से उसने अपना मन बदल दिया। पाँच मई 2001 को लेखक की शाहिद के साथ टेलीफोन में बात हुई। डॉक्टर सभी उम्मीदें छोड़ चुके थे। वह उसे एक साल या उससे भी कम समय दे रहे थे। लास्ट टाइम जब लेखक ने शाहिद को देखा, तब 27 अक्टूबर 2001 का दिन था। शाहिद उस समय अपने भाई के घर पर था। उसे अपनी करीब आती हुई मौत नज़र आ रही थी और उसने इस बात से समझौता भी कर लिया था। उसके चेहरे पर कोई भी दर्द नहीं था, कोई भी भाव यानी एक्सप्रेशन नहीं था। शाहिद ने एक बार लेखक से कहा था कि मुझे ये सोचकर अच्छा लगता है कि दूसरे जीवन में मैं अपनी माँ से मिलूँगा, यदि अगर कोई दूसरा जीवन होता। शाहिद 8 दिसंबर 2001 को दो बजे अपनी नींद में ही शांतिपूर्वक तरीके से चल बसा, यानी उनकी डेथ हो गई। शाहिद की मृत्यु के बाद लेखक को भारी खालीपन महसूस हुआ। उनको इस बात का बहुत ज़्यादा सदमा लगा कि इतनी छोटी सी मित्रता, यानी इतने छोटे समय की दोस्ती पूरे जीवन का खालीपन छोड़ गई। लेखक एट लास्ट कहते हैं कि जब भी वो अपने स्टडी रूम में बैठते हैं तो उन्हें हमेशा ही शाहिद की याद आती है। सो, यहाँ आपका प्रोज ख़त्म होता है। Hope you understand well. For more videos related to your book, checkout playlist class 10th English and don't forget to like, subscribe and share. Thanks for watching.